TharakMehtaKaOoltahChashmah सीरियल लोगों के पसंदीदा सीरियल में से एक है। यह सीरियल शुरू हुए 13 इयर्स बीत चुके हैं। 2008 से प्रसारित इस शो ने लोगों के दिलों में जगह बना ली है। टप्पू की शैतानी, चंपक चाचा जी का ज्ञान और चारों तरफ से परेशानी से घिरे Jethalal लोगों को खूब एंजॉय कराते हैं। ये शो आम लोगों की रूटीन पर बेस्ड है। इसमें गोकुलधाम सोसाइटी के भी काफ़ी सारे मेंबर इसमें काम करते हैं। इस शो में पोपटलाल पत्रकार है तो मेहता साहब लेखक है। आत्माराम तुकाराम भिड़े कोचिंग सेंटर चलाते हैं, जो सोसाइटी के सेक्रेटरी भी है। ऐसे ही Jethalal चंपकलाल गड़ा की इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान है। हर दिन Jethalal तैयार होकर अपनी इस दुकान पर जाते हैं। Jethalal की यह दुकान शो के लगभग हर एपिसोड में दिखाई जाती है। इस शो के बाहर अगर इस दुकान की बात करें तो यह शॉप मुंबई में है, जिसके मालिक का नाम है शेखर गोडियार। वो अपनी इस शॉप को शो के लिए किराए पर देते हैं। पहले उस शॉप का नाम था शेखर इलेक्ट्रॉनिक्स, लेकिन Gada Electronics के नाम से फेमस होने के बाद शेखर ने इसका नाम Gada Electronics ही रख दिया। शुरुआत में शॉप को शूटिंग पर देने के लिए शेखर डरता था, क्योंकि कोई सामान ना टूट जाए। शेखर का कहना है कि आज तक कभी कोई नुकसान नहीं हुआ। इस शो के कारण इस शॉप में कस्टमर से ज़्यादा टूरिस्ट आने लगे और जो भी लोग यहाँ आते हैं फोटोज़ और सेल्फीज लेना नहीं भूलते हैं। अगर इस शो के हीरो Jethalal के बारे में बात किया तो उनका असली नाम है दिलीप जोशी, जो गुजरात को बिलोंग करते हैं। 1997 के क्या बात है सीरियल से इनका टीवी करियर शुरू हुआ। बाद में दिलीप जोशी मैंने प्यार किया, हम आपके हैं कौन, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, हमराज, दिल है तुम्हारा जैसे नियर अबाउट 15 फिल्मों में नजर आए। बाद में इनको 2008 में TharakMehtaKaOoltahChashmah में काम करने का मौका मिला, जिससे वे घर घर में अपनी पहचान बना लिए। इस शो के लिए दिलीप जोशी ने 16 अवार्ड्स हासिल कर चुके हैं। रिपोर्ट के मुताबिक दिलीप जोशी इस शो के एक एपिसोड के लिए नियर बाय 1.5 लाख लेते हैं और पर मंथ 25 डेज शूट करते हैं।
इनकी per month income nearly 36 lakh से ज़्यादा है। दिलीप जोशी मुंबई के अंधेरी के एक आलीशान घर में रहते हैं और उनकी पूरी प्रॉपर्टी वैल्यू नियरली 50 करोड़ के आसपास बताई जाती है। चलो जल्द ही मिलते हैं नए वीडियो के साथ Global Encyclopedia में।